हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kuhad, welcome to my channel. Friends, इस चैनल पर ये जो छः साल से लेकर आठ से नौ साल तक के बच्चों के लिए फुल बाजू गोल गले की स्वेटर को मैंने बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप सिखाना शुरू किया हुआ है। आज इसका ये पार्ट नंबर दो है। आज की इस वीडियो में मैं आपको मुड्ढे की घटाई करना, बैक और फ्रंट पार्ट में गोल गले की घटाई करना सिखाऊँगी और साथ में कंधे जोड़ना भी बताऊँगी। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये इसका मैंने बैक पार्ट बनाया है और ये वाला मैं इसका फ्रंट वाला पार्ट बनाऊँगी। इसमें फंदे लेना, बॉर्डर बुनना, बॉर्डर के बाद फंदे बढ़ाकर ये जो डिजाइन बनाया गया है ये मैंने इसके पार्ट नंबर वन में सिखाया हुआ है। अगर आपने अभी तक इसका पार्ट वन नहीं देखा है तो आप चैनल पर इसका पार्ट वन ज़रूर देख लीजिएगा। तो ये देखिए, इसके बैक पार्ट में मैंने मुड्ढे की घटाई करके और यहाँ गले की घटाई तक इसे बनाया हुआ है। दोनों पार्ट में मुड्ढे की घटाई बिल्कुल सेम होगी, दोनों में अंतर सिर्फ गले की घटाई का ही आएगा। तो ये देखिए, मैंने इसकी जो लेंथ बनाई है उसमें मैं आपको पहले तो डिजाइन गिन के बता देती हूँ। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ डिजाइन मैंने ये वाइट कलर के बनाए हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ ही डिजाइन मैंने इसके ये फालसा कलर में बनाए हुए हैं। वाइट कलर का यहाँ पर ये नौवां डिजाइन मैंने शुरू किया हुआ है और नौवें डिजाइन की चार सिलाइयाँ मैंने यहाँ पर वाइट कलर से बनाई हुई हैं। अब ये जो वाइट कलर के नौवें डिजाइन की पांचवी सिलाई है, इस पर हम आर्म होल की कटिंग करेंगे। मैं आपको इंची टेप से भी इसे नाप कर दिखा देती हूँ कि इंची टेप से मैंने जो इसकी लेंथ बनाई है वो कितनी बनाई है। बाकी ये जो हम लेंथ बनाते हैं ये हम बच्चे की हाइट को ध्यान में रख के बनाते हैं। अगर बच्चे की हाइट कम हो तो कम बना सकते हैं, ज़्यादा हो तो ज़्यादा बना सकते हैं, ये हम हाइट के अनुसार बना सकते हैं। तो ये देखिए, यहाँ से यहाँ तक इसकी जो लेंथ बनती है वो पंद्रह इंच है। ये देख लीजिए, पंद्रह इंच बुनने के बाद फिर मैंने इसमें घटाई की है। तो चलिए अब हम इसकी घटाई कर लेते हैं। इसमें मैंने जो मुड्डे की घटाई की है वो चार तीन एक से की है। तो ये देखिए, ये जो धागा होता है इसे हम साथ के साथ ऊपर लेते जाएँगे ताकि देखिए साइड से ये बड़े बड़े धागे नजर ना आए। और यहाँ से हम चार फंदे की घटाई करेंगे। तो दो फंदे इस तरह से एक साथ लेंगे और इसे हम लूज रखेंगे, इस फंदे को टाइट नहीं होने देंगे। और नेक्स्ट वाले फंदे को साथ में लेकर फिर से दो का एक करेंगे, फिर सिलाई पर ले आएँगे और दो का एक कर देंगे, फिर से सिलाई पर लाएँगे और दो का एक कर देंगे। तो यहाँ से चार फंदे की घटाई हो गई है। अब आगे देखिएगा, ये जो डिज़ाइन है ये मैंने आपको पार्ट वन में वैसे बुनना बताया हुआ है।
धागा अपनी तरफ़ करेंगे, ये वाले दो फंदे यहाँ उल्टे होंगे, धागा पीछे ये जो सीधे दिख रहे हैं इनको हम सीधा बनाएँगे। ऐसे करते हुए पूरी सिलाई को बुन लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने इस सिलाई को यहाँ तक बना लिया है। अब यहाँ पर हम घटाई करेंगे। इसमें हम जो घटाई करते हैं ये सीधी या उल्टी वैसे किसी भी तरफ़ से की जा सकती है। मैंने सीधी तरफ़ से की थी तो यहाँ की घटाई उल्टी साइड से हो जाएगी। तो दो का एक किया, फंदे को लूज रखेंगे, नेक्स्ट फंदे के साथ दो का एक करेंगे, इसे लूज रखेंगे, फिर से दो का एक करेंगे, फिर से इसे लूज रखेंगे और सिलाई पर ले आएँगे और हम अब दो का एक कर देंगे। तो चार फंदे की घटाई हो गई है। अब देखिएगा यहाँ पर ये फंदा हमारा उल्टा है, ये वाले फंदे हमने सीधी साइड से उल्टे बुने थे तो यहाँ उल्टी साइड पर ये हमारे सीधे बनेंगे। अगर आपने इसका पार्ट वन देखा होगा तो आपको ये डिज़ाइन आसानी से समझ में आ जाएगा कि हम इसे यहाँ पर कैसे बुन रहे हैं। तो यही दो सीधे दो उल्टे करते हुए हम उल्टी साइड की सिलाई को पूरा कर देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, दोनों तरफ से चार चार फंदे की घटाई हो गई है। और देखिए ये वाला जो धागा है, या तो आप घटाई करने से पहले ही वाइट वाले के साथ इसको बांध के और फिर हटा दीजिए, क्योंकि इसको हम ऊपर दोबारा से बांध देंगे, नहीं तो ऐसे लेकर जाएंगे तो काफ़ी बड़ा धागा हो जाएगा। या फिर अब इसको हम काट के और यहाँ पर ऐसे करके इसकी नोट लगा देंगे ताकि ये खुले ना। तो ये देखिए मैंने अपने धागे को यहाँ से हटा के और नोट लगा दी है। अब मैं यहाँ से तीन फंदे की घटाई करूँगी, फिर डिजाइन के अनुसार सिलाई को बुनकर पूरा कर दूंगी। फिर मैं यहाँ से उल्टी साइड से तीन फंदे की घटाई करूँगी और उल्टी साइड की सिलाई को बना दूंगी। तो इस डिजाइन की जो हमारी आठ सिलाइयाँ है एक कलर की, वो पूरी हो जाएंगी। तो अब मैं दोनों तरफ से तीन तीन फंदे की घटाई कर देती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, दोनों तरफ से चार तीन और चार तीन की घटाई हो गई है और यहाँ पर अब मैंने अपना ये सेकंड कलर जॉइंट कर लिया है, क्योंकि इस वाइट कलर की आठ सिलाइयाँ पूरी हो गई हैं। तो अब हमें अपना ये वाला कलर लगाना होगा। यहाँ से हमें लास्ट एक फंदे की घटाई करनी है। तो देखिए हम कैसे करेंगे। ये वाला जो फंदा है इसे हम पहले तो थोड़ा सा इस तरह से धागा टाइट करेंगे और पीछे की तरफ पकड़ लेंगे और इस फंदे को हम देखिए इसके ऊपर से ऐसे पलट देंगे। तो यहाँ से फंदा कम हो गया है। अब हमें डिजाइन को बुनना है। तो इस वाले इधर वाले फंदे को इसके ऊपर से हमने उतार दिया है। तो ये जो अब दो सीधे फंदे हैं इनको हम यहाँ पर स्लिप करेंगे। ये जो दो उल्टे फंदे हैं इनको हम इस कलर से यहाँ सीधा बुनेंगे। देखिए एक और ये दो। फिर इन दो फंदों को ऐसे स्लिप करेंगे और ये देखिए इन दो फंदों को हम यहाँ उल्टे वाले जो दिख रहे हैं उनको सीधा बना देंगे। सीधे वाले हैं उनको स्लिप करेंगे, जो उल्टे दिख रहे हैं उनको हम सीधा बुनते हुए यहाँ लास्ट के दो फंदे रहने तक इनको बुन लेते हैं। तो ये देखिए, यहाँ इसके हम लास्ट में आ गए हैं। ये वाले दो फंदे हमें स्लिप करने हैं। तो क्या करेंगे, यहाँ पर हमें आखिरी जो एक फंदे की घटाई करनी है, इस फंदे को उठाएँगे और इसके ऊपर से हम ऐसे पलट देंगे और इसे अब हम स्लिप कर देंगे। तो देखिए, यहाँ से एक फंदे की घटाई भी हो गई और हमारा डिजाइन भी एडजस्ट हो गया। तो अब हम देखिएगा उल्टी साइड से जो फंदे हमारे स्लिप किए हुए उनको स्लिप करेंगे, जो बनाए हुए हैं उनको हम उल्टा बुनते जाएँगे। तो ये देखिए पूरी सिलाई को मैंने बना लिया है। अब इसकी हमारी जो तीसरी सिलाई सीधी साइड पर आएगी, उसमें भी हमें जो बनाए हुए फंदे उनको सीधा बुनेंगे, स्लिप किए हुए फंदों को स्लिप करेंगे। उल्टी साइड से चौथी सिलाई पर सारे फंदे हम उल्टे उल्टे बुन लेते हैं, जो कि मैंने पार्ट वन में इस डिजाइन को बुनना बताया हुआ है। अब ऐसे ही हम अपना इसके बाद जब इस कलर की आठ सिलाइयाँ पूरी हो जाएंगी तो फिर इसमें हम ये देखिए ये वाली वाइट कलर की आठ सिलाइयाँ बनाएंगे। फिर हम अपना यही वाला कलर लगाएंगे और चार सिलाइयाँ इस कलर की जब पूरी हो जाएंगी तब इसमें हम गोल गले की घटाई शुरू करेंगे। तो यहाँ तक जब हम इसको बुन लेंगे तो ये देखिएगा इस तरह से राउंड में आपका ये चार इंच बन जाएगा, क्योंकि हम जो इसकी टोटल लेंथ बनाएंगे वो राउंड में हमें आठ इंच बुननी है। तो यानी जितनी हम मुड्डे की लेंथ बनाते हैं उसका आधा बुनने के बाद हम फ्रंट वाले पार्ट में गोल गले की घटाई करते हैं। तो इसे मैं राउंड में चार इंच तक बुन लेती हूँ, फिर इसको मैं आपको गोल गले की घटाई बताऊंगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसे इस तरह से राउंड में चार इंच मैंने बना लिया है। आप इस तरह से नाप कर देख लीजिएगा, इस तरह से आप अपने इंची टेप को रखिएगा और ये जो हमने इसकी घटाई की है इसमें गोलाई में ऐसे नाप लीजिए। तो ये चार इंच हो गया है। और ये वाला जो हमारा वाइट वाला डिजाइन है, इस डिजाइन की चार सिलाई कंप्लीट करके पांचवी सिलाई पर हमने आर्म होल की कटिंग की। उसके बाद फिर आठ सिलाइयाँ इस कलर से बनाई, फिर आठ सिलाइयाँ वाइट कलर से बनाई और फिर से हमने अपना ये वाला कलर लगाया। तो चार सिलाइयाँ इसकी हमारी पूरी हो चुकी हैं। आठ सिलाइयों में ये एक डिजाइन बनता है। तो अब इसकी ये जो पांचवी सिलाई सीधी साइड पर आई है इस डिजाइन की, इसमें हम घटाई करेंगे। तो देखिए हमारे पास जो टोटल फंदे थे वो छियासी थे, तो चार तीन एक, आठ फंदे इधर से, आठ फंदे इधर से हमने आर्म होल में घटा दिए हैं। तो सोलह फंदे हमारे कटिंग में चले गए हैं, सत्तर फंदे हमारे बचे हुए हैं। सत्तर फंदे में से अब हम बारह फंदे बीच में गले के रखेंगे। तो जब हम सत्तर में से बारह फंदे निकालेंगे तो फिर उनतीस फंदे इस साइड के होंगे और उनतीस फंदे इस साइड के होंगे। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर उनतीस फंदे अपने डिजाइन के हिसाब से बुन लेंगे। अब जैसे देखिए ये वाले दो फंदे हमें उल्टे बनाने हैं, ये वाले सीधे बनाने हैं। ऐसे करते हुए मैं उनतीस फंदे बुन लेती हूँ।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ तक मैंने ये उनतीस फंदे बना लिए हैं। अब हम क्या करेंगे, पहले इस साइड के पार्ट को पूरा कर लेंगे, इन फंदों को हम ऐसे ही छोड़ देंगे। तो यहीं से अब हम टर्न करेंगे। तो ये जो हमने बारह फंदे बीच के गले के लिए रखने हैं, उनको हम बाइंड ऑफ़ नहीं करेंगे, उनको बाद में हम सेफ्टी पिन में डाल देंगे, फिर इधर के पार्ट को बुनेंगे। तो पहले हम इसको कंप्लीट कर लेते हैं। तो ये उनतीस फंदे बनाने के बाद इस तरह से यहाँ पर हम तीन फंदे बाइंड ऑफ़ करेंगे। अगर जैसे कि मान लिया आप नॉर्मल वाली ऊन से इस स्वेटर को बनाएँगी तो आप यहाँ बीच में बारह ही फंदे छोड़ देना, बाकी की जो घटाई होगी वो बिल्कुल सेम होगी। तो आप अपने फंदे गिन लेना, ठीक बीच के बारह फंदे निकाल कर जो बचे उसमें से आधे आधे दोनों तरफ़ हो जाएँगे। तो ये आप गिन लीजिएगा। तो देखिए दो का एक कर दिया है। इस फंदे को आप हल्का सा लूज छोड़ दीजिएगा। नेक्स्ट फंदे को आप साथ में लेकर फिर से दो का एक कीजिएगा। इसे हल्का सा लूज रखिए और नेक्स्ट फंदे को साथ में लेकर फिर से दो का एक कर दीजिएगा। अब देखिए ये हमें ध्यान में रखना है। ये वाला जो फंदा है, ये सीधी साइड पर उल्टा है। तो धागे को पीछे करेंगे, इसे हम यहाँ पर सीधा बुनेंगे। फिर धागा अपनी तरफ़, ये वाले दो फंदे सीधी साइड पर सीधे हैं तो उल्टी साइड से उल्टे बनेंगे। तो ऐसे करते हुए इन सभी फंदों को हम बुन लेंगे। अब देखिए, उल्टी साइड से बुनने के बाद अब आज ये सीधी साइड पर, सीधी साइड से जो फंदे जैसे दिख रहे हैं, वैसे ही बनाते हुए इस सिलाई को अब हमें यहाँ तक पूरा करना है। ये देखिए, यहाँ तक मैंने सिलाई को बना लिया है। अब उल्टी साइड से यहाँ पर हम दो फंदे की घटाई करेंगे। तो देखिए, दो फंदे कैसे घटाएँगे? दो का एक कर देंगे, इस फंदे को हल्का सा लूज रखेंगे और वापस सिलाई पर लेकर आएँगे। फिर से हम दो का एक करेंगे। तो यहाँ से दो फंदे की घटाई हो गई है। अब हमें ये ध्यान में रखना है, जो फंदे हमारे यहाँ पर उल्टे हैं उनको उल्टा बनाएँगे, जो सीधे हैं उनको हम यहाँ सीधा बनाते हुए सिलाई को पूरा करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर अब इस डिज़ाइन की ये आठ सिलाइयाँ पूरी होती हैं। तो अब हम यहाँ से अपना वाइट कलर लेंगे, जो उल्टे फंदे हैं उनको तो हम इस तरह से सीधा बना देंगे और जो सीधे वाले फंदे हैं उनको हम स्लिप कर देंगे। तो ऐसे करते हुए इस सिलाई को हम बुन लेंगे। तो ये देखिए, यहाँ तक मैंने सिलाई को बना लिया है। वैसे ये दो फंदे सीधे वाले हैं, इनको हमें यहाँ डिजाइन के हिसाब से तो स्लिप करना चाहिए, लेकिन हम इधर से फंदे घटा रहे हैं तो इस वजह से इन फंदों को हम यहाँ सीधा ही बुन लेंगे।
अब उल्टी साइड से यहाँ पर हम दो फंदे का एक करेंगे, यानी एक फंदा हम यहाँ से घटा देंगे तो तीन दो एक की घटाई पूरी हो जाएगी। तो ये देखिए, यहाँ पर हम दो फंदे का एक करेंगे। जो बनाए हुए फंदे हैं उनको बना लेंगे, जो स्लिप किए हुए हैं उनको स्लिप करते हुए सिलाई को बुन देंगे। फिर सीधी साइड से भी हमें ऐसे ही करना है, बनाए हुए फंदों को सीधा बुन देंगे, स्लिप किए हुए फंदों को स्लिप करते जाएँगे। तो ये देखिए, सीधी साइड से मैंने इसकी तीसरी सिलाई को भी बना लिया है। अब यहाँ से हम फिर से एक फंदा कम कर देंगे, दो का एक करेंगे और अब ये इस डिजाइन की जो चौथी सिलाई है इसमें हम सभी फंदों को उल्टा बुन लेंगे, इसमें कोई भी फंदा स्लिप नहीं करना है। अब ये देखिए, सीधी साइड से हम डिजाइन के हिसाब से सिलाई को बनाएँगे। ये स्टार्टिंग के ये वाला जो धागा, इसको तो साथ के साथ आप ऊपर ज़रूर ले लीजिएगा। फिर ये दो सीधे और दो उल्टे, ऐसे करते हुए आप इस सिलाई को बुन लीजिए। अब देखिए, यहाँ पर ऐसे हम टर्न करेंगे और एक फंदा हम फिर से यहाँ पर घटा देंगे। यहाँ पर तीन प्लाई वाली ऊन में शोल्डर के लिए मैं 20 फंदे रखूंगी। अगर आप नॉर्मल वाली ऊन से बना रही हैं तो आप 22 फंदे कंधे के लिए रख लीजिएगा। तो अब हमारे पास जो है ये जितने भी फंदे हैं इनको जो जैसा आपका दिख रहा है, उल्टा है तो उल्टा और सीधा है तो सीधा, ऐसे करते हुए सिलाई पूरी कीजिए। और अब सीधी साइड से भी जो फंदे हमारे जैसे दिख रहे हैं वैसे हम बना लेंगे। मेरे पास इस टाइम यहाँ पर 21 फंदे हैं, तो यानी एक फंदा हमें और कम करना है। फिर हमारे पास जो 20 फंदे बचेंगे उन्हीं को हम अपने डिजाइन के हिसाब से कलर चेंज करेंगे और इसकी हमें सिर्फ लेंथ बुननी है। तो ये देखिएगा, ये सीधी साइड से सिलाई को मैंने बुन लिया है। 21 फंदे हैं तो ये लास्ट बार हम एक फंदा यहाँ से घटा देंगे, तो दो का एक करेंगे, डिजाइन के हिसाब से सिलाई को फिर बुन लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर अपने ये दूसरे कलर से जो आठ सिलाई है ये पूरी हो गई। तो इस कलर की अब हमें आठ सिलाई और बुननी है, तो यानी अब हमें सिर्फ इसकी लेंथ बनानी है। यहाँ से घटाई हमारी इसकी कंप्लीट हो चुकी है, 20 फंदे बचे हुए हैं, नॉर्मल वाली ऊन में 22 रख लीजिए। तो मैं इसकी लेंथ को पूरा कर लेती हूँ, फिर मैं आपको इस साइड से इसको बुनना बताऊंगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, एक साइड की इसकी लेंथ कंप्लीट हो गई है। अब इसका हम दूसरी साइड का पार्ट बनाएंगे। तो ये जो हमने 12 फंदे बीच में गले के लिए लिए हैं उनको हम बंद नहीं करेंगे। इस तरह से एक सेफ्टी पिन लेंगे और इनको इसमें डाल देंगे, क्योंकि जब हम गले की बुनाई के फंदे उठाएंगे तो इनको हमें दोबारा से नहीं उठाना पड़ेगा। इसलिए इन 12 फंदों को आप इस तरह से गिन के सेफ्टी पिन में डाल लीजिए।
तो ये देखिए, ये बारह फंदे मैंने इस तरह से सेफ्टी पिन में डाल के और इनको बंद कर दिया है। अब यहाँ से हम अपना इसी कलर का जो धागा है उसको बाँध लेंगे। तो ये देखिए, धागे को मैंने बाँध लिया है। अब जैसे हमने इस साइड से तीन फंदे बाइंड ऑफ़ किए थे, ऐसे ही अब हम इस साइड से करेंगे। तो ये देखिए, इन दो फंदों को एक साथ लेंगे और यहाँ से दो का एक करेंगे और इस फंदे को हम लूज रखेंगे। सिलाई पर लाएँगे, फिर से दो का एक करेंगे, फंदे को लूज रखना है, सिलाई पर ले आएँगे और फिर से दो का एक कर देंगे। तो तीन फंदे हमने यहाँ पर घटा दिए हैं। अब आगे हमारे डिजाइन के हिसाब से देखिए, ये फंदा उल्टा बनेगा, धागा पीछे दो सीधे दो उल्टे करते हुए इस सिलाई को पूरा करेंगे। फिर उल्टी साइड से भी हम सिलाई को जो फंदे जैसे दिखेंगे वैसे ही बना देंगे। तो ये देखिए, उल्टी साइड से मैंने सिलाई को बना लिया है। दोनों पार्ट में सिर्फ अंतर इतना आया है कि इस वाले पार्ट में हमने उल्टी साइड से फंदे घटाए हैं और इस साइड हम सीधी साइड से घटा रहे हैं। तो अब मैं यहाँ से दो फंदे की घटाई करूँगी, फिर डिजाइन के अनुसार सिलाई को बुन लूँगी। फिर हम एक एक फंदा करके घटाएंगे। जैसे हमने यहाँ पर 20 फंदे रखे हैं तो 20 फंदे रहने तक हम ऐसे ही फिर एक एक फंदा घटाएंगे। फिर अपने कलर को चेंज करते जाएंगे और जितनी लेंथ हमने इस पार्ट की बनाई है इतनी ही इसकी हम बनाकर कंप्लीट कर लेंगे। तो सेम तरीके से मैं इसको भी इतना ही बुन लेती हूँ। फिर मैं आपको इसके बैक पार्ट के गले की घटाई बताऊंगी। ये देखिए फ्रेंड्स, front वाले गले की घटाई कंप्लीट हो गई है, दोनों साइड के पार्ट इसके बन गए हैं। अब इसमें हम बैक गले की घटाई करेंगे। तो ये देखिए, ये इसका बैक पार्ट है और ये जो हमने इस कलर से पहली सिलाई जो बुननी होती है वो हमने सीधी साइड से बुन ली है। उल्टी साइड से अब इसमें हम घटाई करेंगे। तो ये देखिएगा, जैसे कि इस वाले पार्ट में शोल्डर पर हमने 20 फंदे छोड़े हैं। तो अब जब हम इस बैक पार्ट में गले की घटाई करेंगे तो 20 फंदे तो हमें ये रखने हैं और चार फंदे हम और लेंगे। तो यानी यहाँ से लेकर और यहाँ तक 24 फंदे, जैसे कि हमारा डिजाइन बनाया गया है उसी हिसाब से हम बुन लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से अपने डिजाइन के अनुसार मैंने ये 24 फंदे इसमें बुन लिए हैं। दो स्लिप करने होते हैं, दो बुनने होते हैं। अब इसमें हम यहाँ पर 24 फंदे रहने तक बीच के जो फंदे हैं उनको बाइंड ऑफ करेंगे। तो ये देखिए, दो फंदे एक साथ लेंगे और दो का एक कर देंगे। इस फंदे को हम इस तरह से लूज छोड़ देंगे, इसको टाइट नहीं होने देंगे। नेक्स्ट वाले फंदे को साथ में लेंगे और दो का एक कर देंगे। इसको हम लूज रखेंगे, अगले फंदे को साथ में लेंगे और दो का एक कर देंगे। ऐसे करते हुए यहाँ पर 24 फंदे बच जाएंगे, वहां तक कि हम फंदे बाइंड ऑफ कर देंगे। 24 फंदों को आगे हम बुनेंगे।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा यहाँ पर लास्ट का फंदा हमने बाइंड ऑफ़ करना है यहाँ तक। अब ये हमारे चौबीस फंदे बच गए हैं, ये देखिए। और जब आप ये फंदे बाइंड ऑफ़ करो तो ये आपका लूज फंदा होना चाहिए, तभी आपकी इसकी शेप अच्छी आएगी, नहीं तो यहाँ से सुकड़ जाएगा। अब ये देखिए, ये चौबीस फंदे हैं जो हमारे बनाए हुए फंदे हैं, उनको हम बनाएँगे। देखिए ये तो हमने दो का एक किया तो पहले ही बन चुका है, इसे बनाएँगे। जो स्लिप किए हुए हैं उनको स्लिप करते हुए इस सिलाई को हम बुन लेंगे। तो ये देखिए अब हमारी जो है इस डिजाइन की ये तीसरी सिलाई है, क्योंकि दूसरी सिलाई पर हमने ये गले के फंदे बंद किए हैं। अब ये जो स्लिप किए हुए हैं तीसरी सिलाई पर, इनको भी स्लिप करना होता है और जो बनाए हुए फंदे हैं उनको हमें सीधा बुनना होता है। तो इस सिलाई को भी हम बुन लेंगे। तो ये देखिए डिजाइन की तीसरी सिलाई कंप्लीट हो गई है, चौथी सिलाई आ गई है यहाँ पर। और अब हम यहाँ से तीन फंदे बाइंड ऑफ करेंगे। देखिए दो का एक करेंगे, एक हो गया। इस फंदे को हम लूज रखेंगे, नेक्स्ट फंदे को साथ में लेंगे, दो का एक करेंगे, फिर से इसको लूज रखेंगे, अगले फंदे को साथ में लेंगे और दो फंदे का एक फंदा कर देंगे। और अब आगे जितने भी हमारे फंदे हैं सभी फंदों को हम उल्टा उल्टा बुन देंगे, जो बनाए हुए हैं उनको भी और जो स्लिप किए हुए हैं उनको भी। तो ये देखिए यहाँ पर ये वाला जो हम डिजाइन बना रहे हैं इसकी चार सिलाइयाँ पूरी हो गई। पांचवी सिलाई पर देखिए ये जो स्लिप किए हुए फंदे अब हमने बुने थे इनको तो हम यहाँ पांचवी सिलाई पर उल्टा बुन देंगे। अब ये जो सीधे दिख रहे हैं इनको हम सीधा बुनेंगे, तो यानी दो उल्टे दो सीधे करते हुए पांचवी सिलाई को बुन लेंगे। तो ये देखिए पांच सिलाइयाँ यहाँ पर पूरी हो गई। छठी सिलाई पर अब हम एक फंदे की यहाँ से घटाई कर देंगे। तो फिर हमारे शोल्डर के जो 20 फंदे हमने फ्रंट वाले पार्ट के रखे हैं उतने ही फंदे यहाँ पर बच जाएंगे। तो देखिए यहाँ पर दो का एक किया, अब इस फंदे को भी हम उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे। ये वाले दो फंदे सीधी साइड पर उल्टे थे तो यहाँ पर ये सीधे हो जाएंगे। तो यानी दो उल्टे दो सीधे करते हुए छठी सिलाई को पूरा करेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर इस डिजाइन की हम छह ही सिलाई बनाएंगे, क्योंकि ये जो फ्रंट वाला पार्ट है इसमें भी हमने ये छह सिलाइयाँ ही इसकी बनाई हुई हैं। ये आठ आठ सिलाइयों का जो डिजाइन है लास्ट में हमने सिर्फ छह सिलाइयाँ बुनी हैं। तो यहाँ पर भी हमारी ये छह सिलाई इस डिजाइन की पूरी हो गई हैं और यहाँ पर बीस फंदे शोल्डर के बच गए हैं। अब हम क्या करेंगे, इस साइड पर यहाँ धागा जॉइंट कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर धागा बांध लिया है, तो आप भी इसी तरह से बांध लीजिए। अब देखिए इस वाले पार्ट की साइड हमने जब घटाई की तो उल्टी साइड से की, यहाँ पर हम सीधी साइड से तीन फंदे बाइंड ऑफ करेंगे। तो देखिए दो फंदे एक साथ लेंगे और दो का एक कर देंगे। इस फंदे को हम लूज रखेंगे, नेक्स्ट फंदे को इसके साथ में लेंगे और दो का एक कर देंगे, फिर से इसे लूज छोड़ देंगे और दो का एक कर देंगे। तो देखिए यहाँ पर हमने तीन बार दो का एक किया है तो तीन फंदे बाइंड ऑफ़ हो गए हैं। धागे को पीछे करेंगे, बनाए हुए फंदों को सीधा बनाएँगे और स्लिप किए हुए फंदों को हम स्लिप कर देंगे। तो देखिए यहाँ पर ये तीसरी सिलाई पूरी होती है। अब चौथी सिलाई पर सभी फंदों को हम उल्टा उल्टा बुन देंगे। तो ये देखिए चौथी सिलाई पर फंदों को हमने उल्टा बुन दिया। अब ये डिजाइन की पांचवी सिलाई है और यहाँ से एक फंदे की हमें अब घटाई करनी है। तो यहाँ पर हम दो फंदे एक साथ लेंगे और दो का एक कर देंगे। अब आगे हम अपने देखिए डिजाइन के हिसाब से ये वाला फंदा सीधा है तो इसको सीधा बुनेंगे, धागा अपनी तरफ इन दो फंदों को उल्टा बनाएँगे, फिर धागा पीछे दो फंदे सीधे। ऐसे करते हुए पांचवी सिलाई को बुन देंगे। छठी सिलाई पर भी जो फंदे जैसे दिखेंगे उसको हम बुन लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बैक गले की घटाई भी कंप्लीट हो गई है। इसमें जो हमारे ये टोटल डिजाइन बने हैं, देखिए नौवें डिजाइन की पांचवी सिलाई पर हमने आर्म होल की कटिंग शुरू की थी। तो ये देखिए ये वाइट कलर का नौवां डिजाइन है, दसवां, ग्यारहवां और ये बारहवां, यानी बारह डिजाइन इसकी पूरी लेंथ में वाइट कलर के बने हैं। और ये जो बारहवां डिजाइन इस कलर से बना हुआ है, इसकी हमने छः छः सिलाइयाँ बनाई हुई हैं। तो यानी बारह डिजाइन इस कलर के और बारह डिजाइन इस कलर के इसमें टोटल बने हैं। तो चलिए अब इसके हम कंधे जोड़ेंगे। तो कंधे जोड़ने के लिए देखिए ये बैक पार्ट का सीधा हिस्सा है और ये फ्रंट पार्ट का सीधा हिस्सा है। तो हम सीधे से इस तरह से सीधा मिलाएंगे। और ये देखिएगा अब हमारी जो सिलाई है इसकी एक नोक इधर है, एक नोक इधर है, तो हम फंदों को पहले पलट लेंगे। तो ये देखिए एक सिलाई के फंदों को जब मैंने पलट लिया है तो दोनों की नोक एक तरफ हो गई है। धागा भी मेरे पास दोनों ही पार्ट में है, इसमें भी है और इसमें भी है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें से एक फंदा इस सिलाई का लेंगे और एक फंदा इस सिलाई का लेंगे। तो ये देखिए कैसे करना है। एक आप इसमें से ले लीजिए, इसको थोड़ा खींच दीजिए, धागा है हमारा लूज हो गया है। एक यहाँ से, एक फिर बैक साइड से, एक फ्रंट साइड से। तो इन सभी फंदों को आप एक सिलाई में इकट्ठा कर लीजिए, इससे कंधे जोड़ने में बहुत आसानी होती है। तो ये देखिए एक सिलाई में दोनों पार्ट के फंदे हमारे इकट्ठे हो गए हैं। अब इनको हम यहाँ से बंद कर देंगे। तो देखिए बंद कैसे करेंगे, यहाँ से आप एक और ये दो, दो फंदे पहले एक साथ ले लीजिएगा और दो का एक कीजिए। इसे आप सिलाई के ऊपर ले आइए और इसको आपने लूज नहीं रखना है, नॉर्मल रखना है, जैसे कि हम नॉर्मल फंदे की बुनाई करते हैं। तो आप स्टार्टिंग में तीन का एक भी कर सकती हैं। तो फिर से मैंने दो का एक किया, अगर आप स्टार्टिंग में यहाँ से तीन का एक करेंगी तो और भी आसानी हो जाएगी। फिर देखिए एक फंदा ये है, एक बैक साइड की सिलाई का है, एक फ्रंट वाली सिलाई का है। इन तीन का यहाँ पर अब एक करेंगे, फिर से वापस डालेंगे, तीन का एक करेंगे, फिर से वापस लेंगे और तीन का एक करेंगे। ऐसे करते हुए इन सभी फंदों को आप बंद कर दीजिए।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, एक साइड के कंधे हमने जोड़ दिए हैं। अब सेम तरीके से हम दूसरी साइड के जोड़ेंगे। तो इस तरीके से एक साइड के फंदों को पलट लेंगे और फिर जैसे मैंने यहाँ पर एक फंदा एक साइड का, एक इस साइड का लिया है, ऐसे इसमें लेंगे और सभी फंदों को बंद कर देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कंधे दोनों साइड के हमने इसके जॉइंट कर दिए हैं और घटाई के बाद आप इसकी शेप देख सकते हैं, एकदम राउंड में आई है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में इतना ही। इसकी नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इसके गले में फंदे उठाना, गले की बुनाई करना और सुई से बाइंड ऑफ करना बताऊंगी। अगर आपको आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.